हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। और thank you thank you thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। तहे दिल से मैं आप सभी का शुक्रिया अदा यहाँ पर करना चाहती हूँ। और मैं Sarla intuitive tarot reader में आज फिर एक candle wax reading लेकर आई हूँ, जो कि आपकी, मुझे ऐसा लग रहा है आप वेट करते रहते हो कि कब candle wax reading आएगी। मैं जानती हूँ, मैं समझती हूँ आप लोगों की फीलिंग को, आप लोगों के प्यार को, जिस तरीके से आप मतलब कहीं ना कहीं आप ईश्वर के प्रेम में बहना चाहते हो, उनको समझना चाहते हो, Spiritual Journey क्या होती है उसे देखना चाहते हो, उसके परमात्मा को प्यार को, उसके रस को महसूस आप करना चाहते हो। मुझे नहीं पता कि कौन किस पर्पस से इस reading को देखता है, कौन किस लिए देखता है, लेकिन मेरे अधिकतर सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं भगवान के ऊपर, उनके प्रेम में बहुत, जैसे कहते हैं ना, खो जाना चाहते हैं, रम जाना चाहते हैं। उनको सच में पता है, एक्चुअल में पता है उनको कि क्या सच है और क्या झूठ है। तो आज मैं यहाँ पर जो थीम है reading का मैं करने वाली हूँ candle wax reading, कृष्णा के अर्जेंट मैसेज। कृष्णा जी आज आपको यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं, क्या है जो अभी आपके लिए बहुत ज़्यादा जानना ज़रूरी है, क्योंकि मुझे बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर फीलिंग आ रही है, बहुत मैं अलग ही अपने आप को अलग ही ऊर्जा में मैं यहाँ पर महसूस कर रही हूँ। I don't know, मुझे नहीं पता। ओके, तो और ये collective reading है, मैंने कोई पाइल नहीं रखी है और जनरल reading है, टाइमलेस reading है, आप इसको कभी भी देख सकते हो। जब भी आपके सामने आती है ये reading, यानी कि कृष्णा जी आपको कुछ यहाँ पर बताना चाहते हैं। ओके, और टाइमलेस reading है, आप कभी भी इसे देख सकते हो। और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, सिर्फ वहीं से आपको उठाना है मेरा नंबर और व्हाट्सएप पर मैसेज करना है, फ़ोन नहीं करना है, वहाँ आप बुकिंग करा सकते हो। ठीक है, जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं आपकी हर मैसेज का मैं रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। देर लग जाती है पर सॉरी, बिज़ी बहुत लाइफ हो चुकी है, I hope आप समझ रहे होंगे। ओके, तो मैं यहाँ पर reading स्टार्ट करती हूँ। कृष्णा जी अभी आपको क्या अर्जेंट में कुछ यहाँ पर बताना चाहते हैं, बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए आप। आप जितना कूल रहोगे, जितना पॉजिटिव होगे, मैं यहाँ पर आपकी उतनी ही एनर्जी को मैं पिक कर पाऊँगी। और प्लीज़ वीडियो को like comment subscribe ज़रूर किया करो, क्योंकि यहाँ से मुझे पता चलता है, पता चलता है मुझे कि आप किस लेवल तक हो। ओके, मुझे नहीं पता चलता है, लेकिन बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपकी ऊर्जा को जितना आप लिखोगे, जितना बोलोगे, वो यूनिवर्स में फ्लो होता है। I hope आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाहती हूँ, क्या बताना चाहती हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर स्टार्ट करती हूँ reading के कृष्णा जी अभी आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं।
Thank you, thank you. कृष्णा क्या मैसेज है, कृष्णा क्या मैसेज है, क्या मैसेज है, मैसेज कृष्णा आप क्या बताना चाहते हो? किसी के लिए मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है कि आपको अपनी क्लींजिंग करने की ज़रूरत है, ठीक है। आप अपनी हीलिंग कराओ, थोड़ी सी क्लींजिंग करो आप अपनी। अ, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन आ रहा है, किसी काम का प्रेशर आ रहा है और काफ़ी मतलब अपने आप को मतलब एक कहते हैं ना कि रेस्ट नहीं लेना, अननेसेसरी बहुत ज़्यादा अपने आप को इन्वॉल्व कर देना। तो कृष्णा जी आपको यहाँ पर मैसेज दे रहे हैं, उतना करो जितना आपकी बॉडी अलाउ करती है, जितना आपका माइंड अलाउ करता है। हर चीज़ को ज़बरदस्ती अपने ऊपर थोपने की कोशिश मत करो, ठीक है। कृष्णा जी आपको हमेशा आपको रास्ता दिखाते आए हैं, आपके हमेशा आपके साथ रहेंगे। जो भी आपके लिए बेटर होगा, जो भी आपके लिए अच्छा होगा, वही आपके रास्ते पर आएगा। मानो आप करना चाहते हो लेकिन अभी आपकी कैपेसिटी इतनी नहीं है कि आप उस काम को कर सको। आपके पास आएगा भी उतना जितना आप कर सकते हो, ठीक है। तो कृष्णा जी आज आपको यहाँ पर यही मैसेज देना चाहते हैं। किसी की कृष्णा जी वो किसी की लाइफ में ना कोई बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहा है, बहुत ज़्यादा अकेला है, आ, उसको मतलब किसी की सपोर्ट की ज़रूरत है, किसी के प्यार की ज़रूरत है यहाँ पर। तो कृष्णा जी उसकी लाइफ में बहुत जल्दी एक एक सोलमेट, उसका सोलमेट उसको वहाँ पर दे रहे हैं। किसी का लाइफ पार्टनर वापस उनकी लाइफ में आ रहा है, किसी की बहुत लोगों का मैं रीयूनियन देख रही हूँ, जैसे कहते हैं ना कि मिलन है यहाँ पर, दो लोगों का मिलन है, दो आत्माओं का मिलन है यहाँ पर। कृष्णा जी आपको मतलब एक, एक कोई भी आपकी कोई एक विश, अधूरी इच्छा है जो काफ़ी टाइम से आप लेकर चल रहे हो, उस अधूरी इच्छा को अब पूरी करने वाले हैं। कोई इच्छा है बहुत टाइम से। Thank you universe, thank you so much. कोई यहाँ पर रीडिंग को बहुत ध्यान से देख रहा है, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा हो रहा है कि कब वो समय आएगा कृष्णा, कब वो वो मुझे पीस मिलेगा, कब वो मुझे एक ठहराव मिलेगा मेरी लाइफ के लिए, मेरी ज़िंदगी के लिए। जैसे कोई कह रहा है कि मैं थक चुका हूँ, मैं अब नहीं ले सकता हूँ यहाँ पर, तो कृष्णा जी ने उनके सिर पे हाथ रखा हुआ है, कंधे पर हाथ रखा। लिटरली मुझे वो वर्ड सुनाई दे रहे हैं कि मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ, मैं तुम्हारी पीठ बनकर खड़ा हूँ, किसी बात से डरने की ज़रूरत नहीं है। जितना भी डर है, भय है, उसे निकाल दो। किस बात से डरते हो, आगे बढ़ो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। किसी बात की कोई टेंशन, टेंशन तो लेना ही नहीं है आपको, ठीक है। आप जिस चीज़ से आगे बढ़ने से डर रहे हो, घबरा रहे हो, एंजाइटी हो रही है, उसको सबको निकाल के फेंक दो। एक बार मुझे दिल से पुकारो, एक बार मेरे, मेरा नाम दिल से आप लेकर देखो, बहुत कुछ चीज़ें अपने आप आपकी शॉर्ट आउट होते हुए देखोगे। कोई यहाँ पर मंदिर जाता है, कृष्ण भगवान के सामने काफ़ी टाइम तक खड़े होके प्रार्थना करता है, प्रेयर करता है, तो कृष्णा जी आपको वहाँ पर जिस जिस शिद्दत से आप उनको देखते हो, जिस निगाहों से आप देखते हो, कृष्णा जी आपको उसी निगाहों से भी आपको देखते हैं। ये आपको फील भी होता होगा। जब कभी कोई, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत बड़े मंदिर में जाता है, जैसे भव्य मंदिर होता है ना कृष्णा जी का, वहाँ जाता है और वहाँ पर घंटों बैठता है वहाँ पर, ठीक है, एक वार्तालाप चलती है शायद आपकी और एक कृष्णा की, एक कन्वर्सेशन बराबर आपका चलता रहता है। आपको वहाँ बैठने से आपको आंसर भी मिलते होंगे। कृष्णा जी आपको यहाँ पर समझाना चाहते हैं कि अगर कुछ भी कुछ प्रॉब्लम होती है तो किसी को बोला जा रहा है कि आप गीता पढ़ो, गीता से मैं अगर मेरी एनर्जी को पिक नहीं कर सकते हो, आप समझ नहीं सकते हो मेरी बातों को, तो उसके आंसर आपको गीता में मिलेंगे, ठीक है। गीता पढ़ने से आपके सारी जो दुविधाएं हैं, अंदर के जो विकार हैं, अंदर जो भी आपके घूम रहा है, डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, वो सब आपको गीता में मिल जाएगा। और आप ऐसा फील करोगे कि खुद मैं आकर खड़े होकर मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ आपको, मैं आपका एक सारथी हूँ, ठीक है, मुझ पर विश्वास करो, जहाँ मैं ले जाऊँगा, जो मैं करना चाहता हूँ वो तुम्हारे लिए सबसे अच्छा होगा। यहाँ पर अभी कोई बच्चे को लेकर गोद में बैठा हुआ है या कोई किसी की गोद में बैठा हुआ है, ठीक है, तो मैं मैं पिक कर पा रही हूँ उनकी एनर्जी को। कृष्णा क्या मैसेज, आप कृष्णा जी ने आपका हाथ पकड़ रखा है। मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत ज़्यादा रोते हो या उनसे प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो, तो कृष्णा जी आपको रोने से मना करते हैं, रो मत। जो कुछ भी हुआ है आपके साथ वो आपका कार्मिक था, ठीक है, इसे बच्चे क्लियर करना था, वो हो चुका है। अब आप अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से शुरू करो, आगे शुरुआत करो। अब किसी चीज़ का डर नहीं है, किसी चीज़ का भय नहीं है। अब आप ये मत सोचो कि वापस उस वो सब कुछ मेरे साथ रिपीट तो नहीं होगा। तो कृष्णा जी आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि कुछ भी ऐसी चीज़ की रिपीट नहीं होगी जो अब आपके ब्लॉकेज का कारण बने, जो आपके दुखों का कारण बने।
किसी की बॉडी में मैं यहाँ पर देख रही हूँ बहुत ज़्यादा घाव है और काफ़ी मतलब एक परेशान हो रहे हैं। तो कृष्णा जी आपको यहाँ पर बोल रहे हैं कि आप है ना मन ही मन मंत्रों का उच्चारण करो, ठीक है। किसी को बॉडी से, हेल्थ से कुछ भी रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप है ना अंदर ही अंदर, जिसे कहते हैं ना मौन जाप, आप मंत्रों का उच्चारण करो। आप देखोगे कि मतलब वन या टू वीक में आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो मतलब एक आ, ये नहीं है कि ख़त्म ही हो जाएगी, लेकिन उसमें बहुत रिकवरी होगी आपकी, उसमें एक राहत आपको महसूस होगी। किसी के लिए मैसेज है कि आपको तुलसी के पत्तों का उसका रस निकाल कर उसको एक गिलास पानी में मिक्स कर कर आपको पीने की ज़रूरत है। वो आपके सोलर प्लेक्सस चक्रा को ठंडा करेगी थोड़ा। किसी का सोलर प्लेक्सस चक्रा बहुत एक्टिव हो रहा है, ठीक है, तो वो आपको ठंडा करेगी। किसी को ठंडा पीने के लिए बोला जा रहा है, ठंडा खाने के लिए बोला जा रहा है। किसी के लिए मैसेज मुझे यहाँ पर मिल रहा है कि आपके घर में जो बकेट होती है वो खाली पड़ी रहती हैं, ठीक है, तो वो खाली बकेट को आप या तो धूप में रखो या बाहर की तरफ रखो। आप ऐसी जगह रखते हो शायद अपनी बकेट को कि जहाँ पर वो ठीक नहीं है। कृष्णा जी किसी को बोल रहे हैं कि आपको है ना योगा करने की ज़रूरत है, मेडिटेशन आपको करना है। कृष्णा जी आपको सपने के थ्रू बहुत आपको मतलब एक बहुत भव्य रूप में आपको दर्शन दे सकते हैं। एक बहुत चीज़ें जैसे होंगी ना आपकी, अचानक से आपके साथ कुछ मिरेकल्स होंगे। एक आप देखोगे, आप महसूस करोगे कि हाँ कोई परम शक्ति है मेरे साथ, कोई परम ऊर्जा है मेरे साथ जो हमेशा मुझे गाइड करती है, मुझे ब्लेस्ड करती है, मुझे मोटिवेट करती है, एक अलग ही पावर में मुझे लेकर जाती है। तो उस अभी तक शायद आप समझ नहीं पा रहे थे, अभी तक आप महसूस नहीं कर पा रहे थे, मतलब फील करते थे लेकिन जानना चाहते थे, समझना चाहते कि ये है कौन, तो उसका बहुत जल्दी आपके सामने खुलासा हो सकता है। कृष्णा खुद करेंगे यहाँ पर आपके सामने कि कौन है आपके साथ, कौन सी ऊर्जा रहती है, कौन सी शक्ति रहती है।
आप थोड़ा अपने मन को, मन कहते हैं ना कि मन की शक्ति, अब ये मन की शक्ति इसको थोड़ा बढ़ाने की कोशिश करो। कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं, आपका मन है ना थोड़ा सा कहते हैं बहुत जल्दी जैसे किसी की बातों में आ जाते हो, बहुत जल्दी किसी के ऊपर विश्वास कर लेते हो, इमोशनल हो, तो आप अपने ऊपर विश्वास करो। कहते हैं ना कि मन की शक्ति बहुत बड़ी होती है, ठीक है, माइंड पावर, उसको थोड़ा सा जो मैं बोल रही थी यहाँ पर योगा करो। तो कृष्णा जी आपको आपके मन के बारे में आपको बताना चाहते हैं, आपके मन में क्या छुपा हुआ है, क्या चाहते क्या हो, क्या इच्छा है आपकी, वो मन आपका है ना बहुत ज़्यादा आपको विचलित करता है। थोड़ा सा मन पर अपना कंट्रोल करना सीखो, कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं। मन की जो कहते हैं ना, हर वक्त मन की नहीं सुनी जाती है। मन तो मतलब इतना वो होता है ना, ये इतना चंचल होता है कि जो इसे वश में कर लेता है ना, मतलब उसकी जो इच्छाएँ होती हैं वो फिर दुखों का कारण ही क्या होता है। कृष्णा जी आपको यहाँ पर बता रहे हैं, दुखों का मेन कारण यही होता है कि जो हम चाहते हैं वो हमें मिलता नहीं है। तो ये क्या हो गया, एक मन ही है ना, मन हमारा दो मिनट में ये चाहता है, मन हमारा दो मिनट में वो चाहता है, हो जाता है पूरा तो, तो बहुत अच्छा, नहीं होता है तो फिर हम परेशान होने लगते हैं। तो कृष्णा जी आपको यहाँ से मजबूत करना चाहते हैं। कृष्णा जी आपको देखते हैं, कभी-कभी आप बातों को बहुत गहराई से ले लेते हो और वही जैसे कहते हैं ना कि जब हम किसी काम को गहराई से सोचते हैं वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जाकर बैठ जाती हैं। तो किसी भी काम को सोचने से पहले, मतलब उसको, उसके ऊपर समय देने से पहले दस बार कि हाँ मुझे इसके बारे में सोचना है कि मतलब ये समझ लो कि आपको पता चलना चाहिए ये गलत है, अब मैं इसके बारे में लगातार सोच रहा हूँ सोच रहा हूँ, तो ये आप, आपको पता है या आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाकर बैठ रही है और एक ब्लॉकेज का काम कर रही है। ये कोई गलत चीज़ें हैं, मानो कोई आपकी गलत हैबिट्स है, कोई गलत आपका विचार है, कोई गलत आपका कुछ भी ऐसा काम है और लगातार आप उसको करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, उसको आप बड़ा कर रहे हो, एक बड़ा रूप दे रहे हो आप, और वही चीज़ें अगर जैसे उत्पन्न होती हैं आपके अंदर, उसको समय नहीं दोगे, उसको वैल्यू नहीं करोगे, तो वो वहीं ख़त्म हो जाएगी। कहते हैं ना कि जिसके ऊपर जितना समय देते वो उतना ही बड़ा रूप धारण करती है। तो यहाँ पर यही है, कृष्णा जी आपको बता रहे हैं कि आपको सिर्फ मेरे ऊपर विश्वास करना, अपने ऊपर विश्वास करना है। नहीं हो रहा है कोई काम, नहीं हो रहा है जो आप चाहते हो, उसको मेरे ऊपर छोड़ो, उसके ऊपर विचार विवश मत करो।
कोई अभी हॉस्पिटल गया था, बहुत ज़्यादा बीमार है, ठीक है, बहुत कुछ डॉक्टर ने कुछ गलत बता दिया है, तो यहाँ पर कृष्णा जी आपके लिए मैसेज दे रहे हैं कि अभी अभी इतनी जल्दी कोई भी डिसीजन लेने की मत सोचो, ठीक है। दो चार जगह जाओ, कंसल्ट करो और वेट करो, ये धीरे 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 अपने आप इम्प्रूवमेंट होते चले जाएंगे आपकी हेल्थ से रिलेटेड। किसी को कुछ बहुत बड़ा कुछ ऐसा बता आपको पता चला आपकी हेल्थ के बारे में, तो आपको टेंशन नहीं लेना है किसी भी तरह का। कोई यहाँ पर जैसे कहते हैं ना, बंदरों को कुछ खिलाता है या पशु पक्षियों को या डॉगी को फूड प्रोवाइड करता है यहाँ पर, या कहते हैं ना दाना चुगाना, बर्ड को, कबूतरों को दाना देना, तो वहाँ पर जो कुछ भी करते हो ना आप, आपको नहीं पता आप अपने लिए कितने अच्छे रास्ते आप खुद बुन रहे हो, कितने र-, अच्छे रास्ते पर आप चल रहे हो। कहते हैं ना कि स्वर्ग कहाँ है, कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं कि बच्चे स्वर्ग वही है कि जहाँ पर आप कुछ अच्छा कर रहे हो, अच्छे कर्म कर रहे हो, क्योंकि वही काम आपको स्वर्ग की तरफ लेकर जा रहा है, वही काम आपको मोक्ष की तरफ लेकर जा रहा है। तो जो कुछ भी आप अच्छा कर रहे हो, आप यानी कि एक एक स्टेप मोक्ष के द्वार, स्वर्ग के द्वार पर आप जा रहे हो। यहाँ पर कहते हैं ना कि कोई भी जब हम अच्छा कर्म करते हैं और करके हम भूल जाते हैं, वो, वो ऊपर वाले की डायरी में नोट हो जाता है। हाँ, कुछ कर दिया और आप बखान कर रहे हो उसको बार बार, तो उसका पुण्य है ना, जितने लोगों में आप शेयर कर रहे हो ना, वो पुण्य उतने लोगों में बट रहा है। <laughs> ठीक है, मोटिवेट करना चाहिए, सब करना चाहिए, बताना चाहिए, पर अपना लेके, अपना नाम लेके मत करो, ठीक है। कृष्णा जी यहाँ पर बहुत कुछ ज्ञान देना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि बुरी चीज़ों से, बुरे लोगों से, बुरी जो भी गलत वाणी होती है उससे दूर रहो। किसी के घर में अभी बहुत ज़्यादा आर्गुमेंट चल रहे हैं किसी उसको लेकर कि नहीं, कि एक वो होता है ना कि घर का कोई बहुत बड़ा बड़ा बुजुर्ग है कि उसी की चलेगी, उसी की मानी जाएगी, यहाँ पर मेरा डिसीजन लास्ट डिसीजन है। तो कृष्णा जी आपको यहाँ पर बोल रहे हैं कि थोड़ा बहुत अपने बच्चों की भी सुना करो आप।
आपके बच्चे आपका मार्गदर्शन अच्छे से कर सकते हैं, आप उनको कमज़ोर मत समझो, वो आपसे ज़्यादा ज्ञानी हैं। हर सोल की अपनी एक, एक ऊर्जा है। कोई यहाँ पर कृष्णा को भोग लगाता है, वो भोग में कोई जैसे कहते हैं ना कि लड्डू है, लड्डू होते हैं, कोई रोटी का भोग लगाता है, कोई फूल चढ़ाता है यहाँ पर। तो कृष्णा जी मतलब आपको देखते हैं कि आ, मतलब ये, ये कैसी भक्ति है, ये कैसा प्रेम है, उन्हें बड़ा आश्चर्य होता है। भक्ति भी नाना प्रकार की होती है, भक्ति का कोई मोल ही नहीं होता, ये आपका प्रेम है। तो वो जो भी आप करते हो ना, वो आपके प्रेम को देखते हैं, निहारते हैं कि किस प्रेम से आप मतलब एक अपने लिए कुछ कर रहे हो। कोई कोई यहाँ चप्पल थोड़ा सा आ, कहते हैं ना शूज़ हम डालते हैं, तो वो थोड़ा सा आप ध्यान से देखा करो कि किस किस तरीके से आपने शूज़ पहन रखा है। कोई कोई यहाँ अपने बच्चों को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, तो कृष्णा जी यहाँ पर बोल रहे हैं उतना सोचो कि जितना आपकी कैपेसिटी हो, जितना अननेसेसरी सोचोगे, फ्यूचर के बारे में सोचने लग जाओगे तो वो गलत है। अभी ऐसा कुछ नहीं है कि इनका भविष्य बन गया या ब्लॉक हो गया, बहुत कुछ होना बाकी है अभी तो। किसी के लिए मुझे यहाँ पर ये मैसेज मिल रहा है कि कोई अपने सर पे ओम बनाता है, चंदन से ओम बनाता है अपने माथे पर, और काफ़ी लंबे टाइम से आप बनाते आ रहे हो, कोई नए नए नई चीज़ें नहीं कर रहे हो आप, ये काफ़ी टाइम से बनाते आ रहे हो। ये कोई यहाँ पर मंडित पंडित है, मंदिर के पुजारी हैं जो इस रीडिंग को देख रहे हैं। और अपने पास्ट के जन्म को आप जानना चाहते हो कि मैं पास्ट में कौन था, मैंने पिछले जन्म में क्या <laughs> कर्म करे थे। तो कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं यहाँ पर कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस जन्म से आपकी, आपके साथ जुड़ेंगी, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पिछले जन्म से आप आए हो। बस आप इतना समझ लो कि आपने, मैं एक बात बता दूं क्लियर आपको, जो मुझे कृष्णा जी से मैसेज मिल रहे हैं यहाँ पर, आप जो भी आप लेकर आए हो, मतलब आपके पास सब कुछ है, प्रेम है, धन दौलत है, सब कुछ है यहाँ पर। तो आपने पास्ट में कुछ ऐसे कर्म किए थे जो आपको मिल रहे हैं और आपको कुछ ऐसा दिया जा रहा है। फिफ्टी परसेंट आपका पिछले जन्म का, आप वो कहते हैं ना हिसाब किताब आपको मिलता है। जैसे हम पूरे दिन काम करते हैं, मानो कहीं एक पार्ट टाइम जॉब मिल गई कि सुबह से शाम तक आपने कितना काम किया उसका पेमेंट आपको मिल जाता है। सेम ऐसे ही होता है कि आपने पिछले जन्म में क्या-क्या कर्म करे थे, लो ये उसका पेमेंट है और जाओ अगले जन्म में जाओ आप। तो ये वही होता है। मानो किसी को कुछ भी प्रॉब्लम है, परेशानी है, आज आप पंडित बन के बैठे हो, जो कुछ भी है, तो आपका फिफ्टी परसेंट आपने बहुत Spiritual Journey पर बहुत काम किया था, आपने बहुत कुदरत के ऊपर, कुदरत के लिए कुछ किया था, नेचर के लिए कुछ किया था, आपने बहुत लोगों की सोल की अवेकनिंग करवाई थी, लोगों को सही रास्ता दिखाया था। तो वही है, वही चीज़ें आज आप पंडित बन के बैठे हो यहाँ पर। कृष्णा जी यहाँ पर किसी के, अ, किसी के जैसे कहते हैं ना कर्मों का हिसाब किताब यहाँ पर बराबर करने वाले हैं। आने वाले टू या थ्री मंथ आपकी लाइफ में बहुत मेजर मेजर चेंज होने वाले हैं, बहुत मेजर बदलाव आपके अंदर होने वाले हैं, जिसको देखकर आप भी हैरान रहोगे और आपके चेंजेस को देखकर दूसरे भी हैरान होने वाले हैं। कृष्णा जी आपको खुली आँखों से नजर आ सकते हैं। देखो सभी के लिए नहीं होंगे ये मैसेज, मैं पहले बता देती हूँ। जो जो बिल्कुल आध्यात्मिक यात्रा पर हैं उन्हीं के लिए मैसेज होंगे ये, और ज़रूरी नहीं है, मैं ये भी कहती हूँ ज़रूरी नहीं है। जब कृष्णा जी अपनी तरफ खींचते हैं ना तो उनके साथ बहुत कुछ घटित होता है। खुली आँखों से आपको दिखाई दे सकते हैं वो। किसी के यहाँ रबड़ का कुछ मुझे ऐसा रब, रबड़ है जैसे वो खींचते हैं ना, खींचते हैं उसको, तो ऐसी चीज़ें घर में ना लाया करो, मना कर रहे हैं वो। या बच्चे जैसे लाते हैं ना आजकल वो जेली जो होता है ना, पता नहीं बच्चे बहुत करते हैं उन सब चीज़ों को, तो वो मत करो आप अपने घर में, वो सही नहीं होता है। कृष्णा जी आपको यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपके घर में बहुत ज़्यादा पहले कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें थी जिसे आपके जो भी काम थे, जो भी आपके अंदर की सकारात्मकता थी ना, वो दबी हुई थी। आपके विचार भी कह लो या आपकी भक्ति कह लो या आपकी प्रोग्रेस कह लो, वो दबा हुआ था। कुछ चीज़ें थी आपके घर में ऐसी, लेकिन कृष्णा जी अब आपको इस बात से निश्चिंत करा रहे हैं कि अब आपके घर में ऐसा भी कुछ भी नहीं है। बिल्कुल आपको विश्वास करना है इन सब काम के ऊपर। आपके लिए मैसेज है कि आने वाले एक या दो दिन में आपके लिए कोई ऑफ़र आ सक रहा, आ सकता है आपकी तरफ यहाँ पर, और वो ऑफ़र को आपको लेना है, मना नहीं करना है। वो बहुत बड़ा ऑफ़र है आपके लिए, आपके करियर के लिए। कोई जॉब का ऑफ़र है, कोई कोई यहाँ पर हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे ये लगातार जाप जपता ही रहता है, जपता ही रहता है। तो कृष्णा जी आपको यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि ये जो आप करते हो ना, इससे आपकी जो कहते हैं ना आत्मिक शांति, वो जो मिलेगी ना, वो अभी आप सोच रहे हो कि लगातार ये करने से अभी मिल जाएगी मुझे, तो कृष्णा जी आपको मना कर रहे हैं। किसी भी चीज़ का जैसे फल होता है ना, वो फल एकदम नहीं मिलता है, और मांगोगे तो तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आप ये सोचते हो कि मैं इतनी पूजा पाठ करता हूँ, इतने कर्म कांड करता हूँ, तो इसका फल क्यों नहीं मिलता है? या तो आप देखो स्वार्थ से कर रहे हो तो छोड़ दो। मुझे किसी का स्वार्थ जुड़ा हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर। जब ये कहते हैं ना कि कोई जॉब भी हमें तब मिलती है कि जब हम परीक्षा में पास हो जाते हैं, तो ईश्वर भी आपका टेस्ट लेता है ना, वो भी देखते हैं ना। किसी किसी को यहाँ पर कृष्णा ने बहुत बड़ा आशीर्वाद दिया है, बहुत ब्लेस्ड किया है यहाँ पर। कोई यहाँ पर अपनी आने वाले टाइम के लिए प्लानिंग करता है कि मैं इस काम को इस तरीके से करूँगा, इस काम को इस तरीके से करूँगा तो क्या सही होगा, क्या जो मैं प्लान करता हूँ वो सही है कि नहीं है। तो कृष्णा जी आज आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि प्लानिंग प्लानिंग तो आप करते हो पर आगे क्यों नहीं बढ़ते हो? आगे बढ़ोगे तभी तो आपको पता चलेगा कि ये सही है कि गलत है बच्चे।
मुझे वो टेरो का कार्ड है ना, चेरियट, वो चेरियट मुझे नज़र आ रहा है कि आप पूरे तैयार हो, सब कुछ आपको पास्ट में जो कुछ भी हुआ आपको समझाना था, आप उस ऊर्जा से निकल चुके हो, बस आप आगे बढ़ो। किसी के घर में एक कंकड़ रखा हुआ है और वो शायद बहुत अच्छे मन से लाया गया था, वो कंकड़ आपने शायद अभी भी रखा हुआ है। और देखिए बहुत अच्छी बात है, वो अच्छी ऊर्जा है उसमें। कोई यहाँ पर आने वाले एक हफ्तों में ट्रैवलिंग कर सकता है, कहीं घूमने जा सकते हो आप सभी, घर की पूरी फैमिली मेंबर, और किसी तीर्थ यात्रा पर ही जा रहे हो आप सभी। कोई विश थी, कहीं से कुछ मांगा था आपने, वो कंप्लीट हो रही है यहाँ पर। तो आप उसकी जो कहते हैं ना मन्नत लेते हैं, वो मन्नत जब पूरी हो जाती है तो उसे पूरा करने जाते हैं और वो पूरी हो रही है आपकी। कृष्णा आपकी जो मन की सच्चाई है, जो आपकी जो कोई भी आध्यात्मिक यात्रा में है, जो नित्य उनकी जैसे कहते हैं ना सेवा करना, उनको भोग लगाना, उनका ध्यान करना, जो भी नित्य आप करते हो ना, उसका फल, उसका फल आप कृष्णा जी आपको यहाँ पर देने वाले हैं। कोई यहाँ पर नित्य उनके कपड़े भी बदलता है, हाँ, बहुत तन मन से उनकी पूजा की जाती है भाई। तो बस उस, अब आपको उसका फल मिल रहा है। और ये जो होगा ना, ये आपको आपके बच्चों के रूप में, बच्चों के रूप में देखने के लिए मिलेगा। किसी के, किसी के घर में एक जैसे कृष्ण भगवान जैसा लड्डू गोपाल है ना, आ, एक ऐसे कहते हैं ना, ऐसी सोल का जन्म हो रहा है यहाँ पर। आपके घर में कृष्णा जी का जन्म हो रहा है किसी के घर में, मतलब उन्हीं का एक रूप, उन्हीं का एक, हम भी तो क्या है, हम भी तो उनका एक अंश ही है ना। सब कहाँ से निकले, उन्हीं से निकले हुए हैं। कृष्णा कृष्णा।
किसी के घर में कोई मटका रखा हुआ है तो प्लीज़ मटका या गमला कुछ भी रखा हुआ है तो प्लीज़ बहुत टाइम से मैं से उसको खाली मत रखो, उसके अंदर पौधा लगाओ या कुछ सामान भर के रखो या डेकोरेट कर दो उसमें कुछ भी आर्टिफिशियल कुछ भी लगाकर, उसे खाली मत रखो आप। किसी के घर में कैट है, ठीक है, तो या कोई भी बर्ड ऐसा है, मुझे कैट ज़्यादा नज़र आ रही है, किसी के घर में कैट है तो कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं कि या तो देखो किसी भी जानवर जानवर को रखो तो पूरी प्योरिटी के साथ, पूरी पॉजिटिविटी के साथ आपको रखने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ आपको रखने का कोई हक नहीं है। फिर क्यों रख रखा है आपने, निकाल दो उसको वहाँ से, आज़ाद कर दो। कृष्णा जी आपके फ्यूचर के लिए बहुत बड़ी बड़ी प्लानिंग की जा रही है आपके लिए, जो भी यहाँ पे Spiritual Journey पर हैं, ठीक है, उन्हीं के लिए मैसेज है। किसी के रास्ते में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़, अबंडेंस या मैं यहाँ पर देख रही हूँ, जिसे भी फाइनेंशियली प्रॉब्लम थी उसको बहुत जल्दी कोई अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आ रही है। गुड न्यूज़, मुझे कुछ गुड न्यूज़ सुनाई दे रहा है, गुड न्यूज़ आपको मिलेगी जिसका भी आप वेट कर रहे हो। जो भी लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं आप अपने घर में, उसका फल आपके आपके बच्चों के रूप में मिलेगा देखने के लिए। कृष्णा जी आपसे बहुत खुश रहते हैं, बहुत हैप्पी रहते हैं, बट थोड़ा सा कभी-कभी नाराज़ भी हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो। आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाओ अपने आप को, ध्यान करो, मेडिटेशन करो, पानी ज़्यादा से ज़्यादा आपको पीने की ज़रूरत है, पानी पियो आप। किसी का हाल फिलहाल में किसी का घर में से कुछ गुम हुआ था, वो अभी तक नहीं मिला है, ठीक है, तो आप लोग ध्यान से क्यों नहीं देखते हो? ध्यान से देखो, वो आप ही के घर में मिलेगा आपको, आप ही के घर में वो, और वो कोई ऐसी जगह पर है, वो छोटी सी चीज़ है जैसे वो, तो वो दबी हुई है कहीं, ठीक है, बॉक्स के अंदर दबी हुई है या कहीं दबी हुई है। आप उसको बाहर ढूंढते हो, गार्डन में ढूंढते हो, कहीं बाहर ढूंढ, वो बाहर <laughs> नहीं है, वो घर में ही है। या छोटे-छोटे जो बॉक्स होते हैं ना, उस बॉक्स में ही है वो, और वो मिल जाएगी आने वाले एक महीने के अंदर, वो आपकी चीज़ मिलेगी आपको। हरे कृष्णा कृष्णा।
कृष्णा जी किसी के सामने कोई सच्चाई लेकर आने वाले हैं, ठीक है, कोई सच्चाई आपके सामने आएगी। वो आपके ना, जैसे कहते हैं ना कि हमें कोई आशीर्वाद मिलता है तो आपको कुछ आशीर्वाद दिया जा रहा है तो उसका खुलासा आपके सामने होने वाला है। आप काफ़ी टाइम से, लंबे टाइम से आप बेड पर बैठे हुए हो, बेड पर बैठे हुए, किसी की हेल्थ, किसी की हेल्थ सही नहीं है, तो कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं कि आने वाले एक महीने के अंदर आप देखोगे कि आपकी हेल्थ में बहुत इम्प्रूवमेंट है। यहाँ पर थोड़ा सा कोशिश करो, उठो, चलने की कोशिश करो आप। मुझे वो आशीर्वाद देते हुए जैसे कहते हैं ना, हाथ हाथ नज़र आ रहा है, आपको आशीर्वाद दे रहे हो कि बच्चे उठो, तुम फिर से चलोगे, घूमोगे फिरोगे। किसी के लिए गाय की रोटी निकल कर आ रही है, आपको गाय की रोटी नित्य पहली रोटी गाय की रोटी निकालना है। जो भी ऐसा करता है उसको वहाँ पर कृष्ण भगवान की एक ब्लेसिंग्स मिलती है, ठीक है। और गाय को हरी घास पहली रोटी अवश्य देना है आपको। कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं कि अभी आपको अपने ऊपर बहुत काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। मैं हूँ साथ में आपकी, आप कुछ काम को करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, ठीक है, तो मैं जिस गाइडलाइंस की भी ज़रूरत होगी, जिसकी भी हेल्प की ज़रूरत होगी, मैं तुम्हें पहले से पहले ही मैं वो तुम्हारे सामने ला दूंगा। देखो कृष्णा किसी किसी के मन में बसे हुए हैं कृष्णा, तो आपको है ना, आप ही के अंदर है, तो आपको अपने ऊपर विश्वास करना, अपनी देखो ईश्वर कहाँ से बात करता है, सोल के थ्रू ही बात करता है, ठीक है, आत्मा के थ्रू, मेडिटेशन के थ्रू, प्रकृति के थ्रू, ऐसे ही मैसेज देते हैं वो। तो आपकी कृष्णा आपके मन में बसे हुए हैं, आपके अंदर से जो आवाज़ आती है, आपकी सोल कुछ कहना चाहती है, ठीक है, तो ये आपको कृष्णा ही है जो आपको हमेशा आपको सही रास्ता दिखाते हैं। वो आपकी, आप ही के अंदर बसे हुए हैं, आपकी सोल के थ्रू आपको गाइड किया जाएगा।
आपको अपने ऊपर विश्वास करना है कि हाँ मेरे साथ कोई है जो मुझे हमेशा सही रास्ता दिखाता है और मैं वही हूँ, मैं वही हूँ आपके साथ में। हमेशा मैंने साथ दिया है, अभी भी साथ दूंगा और देता रहूँगा। कभी भी अपने आप को अकेला मत समझो, अपने ऊपर विश्वास करो। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे कृष्णा के मैसेज। आई होप आपसे रिजोनेट हो। अगर होते हैं तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much. और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करो, क्योंकि ये, ये मैसेज इंटुटिवली होते हैं, सोल इनको कनेक्ट करती है। ठीक है, तो मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। एंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे।